नारायण नारायण। प्रभु की निवास स्थली भक्तों का हृदय। मानस प्रवचन श्रृंखला में आज हम पढ़ रहे हैं मानस प्रवचन भाग ग्यारह। मंत्र राजु नित जप ही तुम्हारा, पूज ही तुम ही सहित परिवारा। बाय परम पूज्य डॉक्टर श्री राम किंकर जी महाराज। श्री राम शरणम ममा। प्रथम प्रवचन। मंत्र राजु नित जप ही तुम्हारा, पूज ही तुम ही सहित परिवारा। तर्पण होम करही विधि नाना, विप्र जवाई देहि बहुदाना। तुम ते अधिक गुरहि जिय जानी, सकल भाई से वही सनमानी। सबु करी मांग ही एक फलु, राम चरण रति हो तिनके मन मंदिर बसहु, सिय रघुनंदन दो। भगवान श्री रामभद्र की महती अनुकंपा से पुनः इस वर्ष यह सुयोग मिला है कि हम सब भगवान श्री लक्ष्मी नारायण की पवित्र सन्निधि में बैठकर उनके मंगलमय गुणों की चर्चा कर सकें। आज मुझे यह स्मरण कराया गया कि यह सत्रहवां वर्ष है। यद्यपि सुनकर तो लगता है कि सत्रह वर्षों की संख्या एक बड़ी संख्या है, पर जब भगवान के गुणों की अनंतता पर दृष्टि जाती है तो यह अंक अत्यंत छोटा सा प्रतीत होता है। यद्यपि मानवीय दृष्टिकोण से यह बड़े सौभाग्य की बात है। Birla Academy of Art and Culture के द्वारा यह आयोजन संपन्न किया जाता है और इसके पीछे बिरला दंपति श्री बसंत कुमार जी बिरला तथा सौजन्यमयी श्रीमती सरला जी बिरला की श्रद्धा भावना है। अभी जो पंक्तियाँ आपके समक्ष पढ़ी गईं, उनमें महर्षि वाल्मीकि ने प्रभु से यह अनुरोध किया कि नित्य आपके मंत्र राज का जप करते हैं, परिवार सहित आपकी पूजा करते हैं, तर्पण होम आदि की प्रक्रिया पूरी करने के पश्चात ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं तथा दान देते हैं। आपकी अपेक्षा भी गुरु को बड़ा मानते हैं, सब प्रकार से उनकी सेवा और सम्मान करते हैं और इन सब कार्यों का प्रतिफल एकमात्र यही चाहते हैं कि आपके चरणों में प्रीति हो। उनके मन मंदिर में आप श्री सीता जी और श्री लक्ष्मण जी सहित निवास करें। प्रसंग की पृष्ठभूमि से आप परिचित ही हैं। भगवान श्री राम अयोध्या से चित्रकूट की ओर जाते हुए महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में पहुँचते हैं। महर्षि ने भगवान राम का स्वागत किया, कंदमूल फल अर्पित किया। इसके पश्चात भगवान श्री राम ने महर्षि से पूछा कि मैं कहाँ निवास करूँ। प्रारंभ में महर्षि वाल्मीकि ने कहा कि इस प्रश्न का उत्तर तो मैं तभी दे सकता हूँ जब आप मुझे यह बताएँ कि आपका निवास स्थान कहाँ नहीं है। पर इसके बाद उन्होंने प्रभु के रहने के लिए भक्तों के चौदह प्रकार का हृदय बताया।
महर्षि वाल्मीकि के दोनों उत्तरों में एक विरोधाभास प्रतीत होता है, क्योंकि यदि महर्षि की मान्यता यह है कि ईश्वर सर्वव्यापी है, प्रत्येक व्यक्ति के अंतःकरण में विराजमान है और उसके साथ साथ वे उन्हें भक्तों के हृदय में रहने के लिए भी कहते हैं तो क्या ये दोनों बातें परस्पर विरोधी नहीं हैं? इसका उत्तर है कि ईश्वर का एक स्वरूप तो वह है जिसे हम निर्गुण निराकार कहते हैं और दूसरा वह है जिसे सगुण और साकार की संज्ञा दी जाती है। निर्गुण निराकार के रूप में ईश्वर प्रत्येक व्यक्ति के अंतःकरण में विद्यमान है और सगुण साकार के रूप में वही भक्तों के हृदय में निवास करता है। निर्गुण निराकार के रूप में सर्वव्यापक और सबके अंतःकरण में विद्यमान रहने वाले ईश्वर के द्वारा व्यक्ति तथा समाज की किसी भी समस्या का समाधान नहीं होता। हम देखते हैं कि अंतःकरण में एक ओर तो ईश्वर विद्यमान है और दूसरी ओर उसी अंतःकरण में काम, क्रोध, लोभ तथा अहंकार आदि वृत्तियाँ भी विद्यमान हैं। यद्यपि निर्गुण निराकार ईश्वर सबके अंतःकरण में विद्यमान है, पर तात्विक दृष्टि से यह सत्य होने पर भी हमें ऐसे ईश्वर की आवश्यकता है जो हमारे जीवन की समस्याओं का समाधान कर सके। निर्गुण को सगुण बनाने का संकेत सूत्र इसीलिए दिया गया कि जो भीतर है उसे हम बाहर लाने की चेष्टा करें, क्योंकि व्यक्ति को जो दृष्टि मिली हुई है उससे हम केवल बाहर की वस्तुओं को देखने में समर्थ हैं। इसीलिए अंतर्हृदय स्थित ईश्वर का साक्षात्कार करना हमारे लिए संभव नहीं है, किंतु यह बात भक्ति साधना से संभव है। इसका सीधा सा अभिप्राय है कि ज्ञान के द्वारा जान लेने के बाद कि ईश्वर निर्गुण निराकार के रूप में सबके भीतर रहता है, उसकी भक्ति के द्वारा हम उसे बाहर निकालने या निर्गुण से सगुण बनाने की चेष्टा करें, तब वह स्थूल रूप में व्यक्ति के सामने आ जाएगा। ये चौदह स्थान जो बताए गए वे जीवन में इसी आवश्यकता की स्थापना की ओर संकेत करते हैं। दृष्टांत के रूप में इसे यूँ कह सकते हैं कि जैसे आपके सामने संगमरमर की एक बहुत बड़ी शिला हो या कोई अन्य विशाल प्रस्तर हो, तो उसे देखकर आपके अंतःकरण में किसी भावरस की सृष्टि नहीं होती, पर जब यही शिला एक मूर्तिकार के हाथों में पड़ती है तो वह अपनी कला के द्वारा उस पत्थर से एक आकृति को प्रकट कर देता है। मंदिर में जाकर जिस मूर्ति को हम नमन करते हैं, वस्तुतः वह बनी तो प्रस्तर खंड से ही है, पर दोनों में एक अंतर यह है कि प्रस्तर खंड के सामने खड़े होने पर भी हमें चैतन्यता, भावना तथा आनंद की अनुभूति नहीं होती, पर वही प्रस्तर खंड मूर्ति के रूप में जब मंदिर में स्थापित हो जाता है तो उसे देखकर हम एक भिन्न अनुभूति करते हैं। एक और विशेषता यह है कि यद्यपि प्रस्तर तो एक ही है, पर अब कलाकार अपने कौशल, कला कौशल से भगवान शिव, भगवान विष्णु या भगवती दुर्गा अथवा अन्य किसी देवता के चाहे जिस रूप की सृष्टि कर देता है। तब उस आकृति की ओर देखने से हमारे मन में एक नाम की अनुभूति होती है कि ये भगवान शिव या भगवान कृष्ण हैं। तब जब हम मंदिर में उस मूर्ति के समक्ष जाते हैं तो हमारे अंतःकरण से प्रस्तर की जड़ता का भाव समाप्त होकर वह हमें नाम और रूप के माध्यम से चैतन्य दिखाई पड़ती है। तब हम नैवेद्य और पूजा अर्पित करते हैं तथा यह मानकर चलते हैं कि इसके द्वारा हमारी समस्त मनोकामनाएँ पूरी होंगी। इसी प्रकार हम यह कह सकते हैं कि निर्गुण निराकार ब्रह्म मानो एक प्रस्तर खंड है, जिसका न तो कोई नाम है और न ही कोई रूप। जैसे शिल्पकार छेनी हथौड़े के द्वारा उसमें से मूर्ति प्रकट कर देता है, वैसे निर्गुण निराकार से सगुण साकार ब्रह्म की प्रकट करने वाले कलाकार ये भक्त ही हैं। भक्त अपनी साधना की छेनी हथौड़ी से निर्गुण निराकार ब्रह्म से एक नाम और रूप को प्रकट कर देता है। इसके द्वारा हमारी समस्याओं का समाधान होता है तथा अंतःकरण में रस और आनंद की अनुभूति होती है। इसीलिए भक्तों की भूमिका बड़े महत्व की है। महर्षि वाल्मीकि ने जो चौदह स्थान बताए, वे वस्तुतः ईश्वर को निर्गुण से सगुण बनाने की एक पद्धति है। जिस साधना पद्धति के द्वारा निर्गुण निराकार ब्रह्म को सगुण साकार के रूप में प्रकट किया जाता है, उसका वर्णन आपने बालकांड में पढ़ा होगा। आइए संक्षेप में उस प्रसंग पर विचार करें। रावण के अत्याचार से संसार के प्राणी संत्रस्त हो जाते हैं। पृथ्वी के अंतःकरण में व्याकुलता उत्पन्न होती है। पृथ्वी मुनियों के पास जाती है तथा वे सब मिलकर देवताओं के पास जाते हैं और अंत में सब निराश होकर ब्रह्मा के पास जाकर अपनी समस्या उनके सामने रखते हैं। ब्रह्मा जी सब कुछ सुनने के पश्चात कहते हैं कि ईश्वर के बिना रावण का विनाश नहीं होगा। परंतु अब प्रश्न आया कि ईश्वर रहता कहाँ है? तब भगवान शंकर ने ठीक वही बात कही जो इस प्रसंग में महर्षि वाल्मीकि ने कही कि ईश्वर कहाँ नहीं रहता है। भगवान शंकर ने कहा, देश काल दिशि विदिसहु माही, कहु सो कहा जहाँ प्रभु नाही। ईश्वर तो सर्वव्यापक है, परंतु उसे सगुण साकार बनाने की क्या पद्धति है? इसका सूत्र देते हुए भगवान शंकर ने कह दिया कि अग जगमय सब रहित बिरागी, प्रेम ते प्रभु प्रगटई जिमि आगी। ईश्वर तो सर्वव्यापी है तथा उसे प्रेम के द्वारा प्रकट किया जा सकता है।
तब देवता मुनि तथा ब्रह्मा सहित अपने ईश्वर से प्रार्थना किया। प्रत्युत में उन्हें यह स्वर सुनाई पड़ा कि आप डरिए मत, हम आपके लिए अवतार लेंगे। अब आप दोनों प्रसंगों की भिन्नता पर थोड़ा ध्यान दें। इनमें से एक प्रसंग व्यक्तिगत है तथा दूसरा सार्वजनिक। इस प्रकार मानो एक प्रसंग यह बताता है कि व्यक्ति के अंतःकरण में भी ब्रह्मा को निर्गुण से सगुण बनाने की इच्छा उत्पन्न हो सकती है और दूसरे प्रसंग के माध्यम से यह संकेत किया गया कि समाज तथा समूह के सामने भी ऐसी समस्या आ सकती है कि जब उसे सगुण साकार ईश्वर की आवश्यकता का अनुभव हो। इस प्रकार ईश्वर का महत्व व्यक्ति और समाज दोनों के संदर्भ में है तथा ईश्वर की आवश्यकता सुख में भी है तथा दुख में भी है। ये दो सूत्र यहाँ बड़े महत्व के हैं। महाराज मनु के जीवन में सुख की पराकाष्ठा है और देवता, मुनि तथा पृथ्वी दुखी हैं, पर दोनों को ही ईश्वर की आवश्यकता की अनुभूति होती है। किंतु भगवान ने मनु जी तथा देवताओं से अलग अलग व्यवहार किया। मनु जी के सामने तो वे प्रकट हुए, पर देवताओं के सामने प्रकट नहीं हुए। केवल आकाशवाणी से आश्वासन दिया कि जनी डर पहु मुनि सिद्ध सुरेसा, तुम ही लागी धरऊ नर बेसा। देवताओं ने बाद में उलाहना देते हुए भगवान से कहा, महाराज, जब मनु ने प्रार्थना की तो आप सामने आ गए, पर हमारी प्रार्थना सुनकर आपने आकाशवाणी से आश्वासन तो दिया, लेकिन सामने क्यों नहीं आए? भगवान ने कहा, भाई, तुम्हें हमारी आवश्यकता थोड़े थी, तुम्हें तो आवश्यकता केवल दुख मिटाने की थी, इसीलिए मैंने उसी का आश्वासन दे दिया। इसका अभिप्राय है कि दुखी व्यक्ति को तो जीवन में केवल अपने दुख की समस्या का समाधान चाहिए, इसीलिए जब उसे यह ज्ञात होता है कि ईश्वर में दुख मिटाने की शक्ति है तो वह उसकी प्रार्थना उससे करता है। उसका यह आग्रह नहीं रहता कि ईश्वर उसके सामने प्रकट ही हो। इसका अभिप्राय है कि अगर दुख है तो उसके विनाश के लिए ईश्वर को पुकारिए, और यदि जीवन में सुख ही सुख है, ऐश्वर्य है, तो भी आपको ईश्वर की आवश्यकता है। यह सूत्र बड़े महत्व का है। सुख के साथ एक समस्या यह जुड़ी हुई है कि जितना सुख प्राप्त होता जाता है उतनी ही लालसा और भी व्यक्ति के मन में उत्पन्न होती है। इस तरह सुख पाने के बाद भी सुख की प्यास पूरी नहीं होती। पर अगर व्यक्ति यह पता लगाए कि सबसे बड़ा सुख कौन सा है, तो इसका उत्तर उसे जो मिलेगा वह ईश्वर के ही रूप में होगा, क्योंकि ईश्वर का वर्णन इस रूप में किया गया है, सुख स्वरूप रघुवंश मणि मंगल मोद निधान। वस्तुतः सुख की पराकाष्ठा तो ईश्वर ही है। यह बहुत बढ़िया बात है कि आप निरंतर सुख की खोज में संलग्न रहकर अंततः ईश्वर को प्राप्त कर लें।
सुख का इससे बढ़कर सदुपयोग क्या हो सकता है? मनु के जीवन में कोई अभाव नहीं था। मनु महान धर्मात्मा थे, चक्रवर्ती सम्राट थे, प्रजा उनकी आज्ञा का पालन करती थी, उनकी पत्नी पतिव्रता तथा उनकी अनुगामिनी थी, पुत्र बड़े आज्ञाकारी थे। पर मनु ने इन समस्त सुखों को भोगने के बाद भी यह अनुभव किया कि इतने मात्र से जीवन में पूर्णता नहीं आ सकती। इसके लिए जो उस सुख स्वरूप ईश्वर को प्राप्त करने की आवश्यकता है, क्योंकि प्रत्येक भौतिक सुख के साथ यह समस्या बनी हुई है कि जिन सुखों को हमने प्राप्त कर लिया है, कहीं वे हमसे छिन न जाएं, कम न हो जाएं। इसीलिए मनु जी के अंतःकरण में ऐसा सुख प्राप्त करने की प्यास उत्पन्न होती है कि जिसे प्राप्त कर लेने के बाद किसी और सुख की आवश्यकता ही न रह जाए, न तो जिसके खोने का डर हो और जो मिटे भी नहीं। मनु मनुष्यों के आदि पुरुष हैं। मनु के द्वारा ही मानव की उत्पत्ति हुई है। इसीलिए मनु का चरित्र केवल उनका ही चरित्र नहीं है, अपितु उनके चरित्र में जो साधना है उसमें संपूर्ण मानव जाति के लिए संकेत तथा संदेश छिपे हुए हैं। तुलसीदास जी उनके चरित्र का वर्णन करते हुए कहते हैं कि स्वयंभू मनु अरु सतरूपा, जिन्हते भय नर सृष्टि अनूपा। यहाँ पर बहुत बढ़िया सूत्र यह है कि यद्यपि मनु ने सारी मानव जाति को जन्म दिया, पर इतना होते हुए भी उनको लगा कि जिन्हें मैंने जन्म दिया वे बड़े सुंदर हैं, बहुत अच्छे हैं, फिर भी उनमें अधूरापन है। इसीलिए उन्होंने ईश्वर से बेटा बनने के लिए कहा। प्रारंभ में यह प्रसंग बढ़कर बड़ा आश्चर्य होता है कि इसके पीछे मनु की बड़ी सुंदर भावना थी कि मैंने मानव जाति की सृष्टि की और मैं चाहता था कि ऐसे मानव की सृष्टि करूं जो पूर्ण हो, परंतु मनुष्य की समस्या है कि वह अधूरा है। इसीलिए कितना अच्छा हो कि ईश्वर ही मनुष्य बन जाए, क्योंकि ईश्वर के नाते उसमें पूर्णता होगी। अगर ऐसा संभव हो कि ईश्वर मनुष्य बन जाए तो मुझे बड़ा संतोष होगा। रामायण में एक बड़ी मीठी बात आती है। जब भगवान राम, श्री सीता जी और श्री लक्ष्मण जी वन पथ पर जा रहे थे, उस समय उनको गांव की स्त्रियों तथा पुरुषों ने देखा और चर्चा करने लगे कि इतने सुंदर और सुकुमार राजकुमार वन क्यों आए। एक स्त्री ने कहा कि ये अपने आप प्रकट हो गए हैं, इन्हें ब्रह्मा ने नहीं बनाया है। एक कह ये सहज सुहाए, आप प्रकट भय विधि न बनाए। सुनकर ब्रह्मा ने सिर पीट लिया कि श्री राम को देखने के बाद मुझे लगता है कि मैंने इतने बड़े सौंदर्य का निर्माण किया, पर बात उल्टी हो गई। दूसरी स्त्री ने पहली स्त्री से पूछा कि ये तुम्हें कैसे लग रहा है कि ब्रह्मा ने नहीं बनाया? तब उस स्त्री ने एक ऐसा तर्क दिया कि जिसका कोई उत्तर नहीं है।
उसने कहा कि ब्रह्मा ने जितनी सृष्टि बनाई है, उसमें कोई ना कोई अधूरापन अवश्य है, किंतु इनमें कोई अधूरापन नहीं है। इसीलिए यह निश्चित हो गया कि ब्रह्मा ने नहीं बनाया है और तब ब्रह्मा ने बहुत श्रम किया, पर श्री राम की तरह किसी व्यक्ति का निर्माण नहीं कर पाया। तो ब्रह्मा को लगा कि लोग इन्हें देखेंगे तो मेरे प्रति आलोचना की वृत्ति उदित होगी, क्योंकि नगर के लोग बड़े आलोचक होते हैं और आलोचना से बचने का उपाय यही है कि इन्हें वन में छिपा दिया जाए। बस इसी ईर्ष्या के कारण वन भेज दिया। कीन बहुत श्रम एक न आए, तिही ईरिसा बन आनि दुराए। ब्रह्मा जी से जब पूछा गया कि आपने संसार को बनाया पर अधूरा है और श्री राम को आपने नहीं बनाया, इसीलिए इसका भी आपको श्रेय नहीं रहा, तो क्या आप ऐसी कोई बात अपने पक्ष में कह सकते हैं कि जिससे यह सिद्ध हो कि आपने भी कोई बड़ा कार्य किया हो? इसके उत्तर में ब्रह्मा जी ने जो कहा, गोस्वामी जी ने उसके लिए एक पंक्ति लिखी। जिन्ह ही बेरचि बर भड़ो विधाता, महिमा अवधि राम पितु माता। ब्रह्मा ने कहा, देखो भाई, यह ठीक है कि मैंने इन्हें नहीं बनाया, पर इनको बनाने वाले दशरथ तथा कौशल्या को मैंने बनाया। इसको तो मानोगे ना? यद्यपि ब्रह्मा में क्षमता नहीं है कि वह ईश्वर को मनुष्य बना सके, पर मनु के रूप में मनुष्य में यह क्षमता है कि उसने ईश्वर को मनुष्य के रूप में प्रकट कर दिया। मनु ने अपने राजपाट, धन दौलत और समस्त ऐश्वर्य का त्याग इस महान लक्ष्य को पाने के लिए किया। तो यह स्वाभाविक ही है, क्योंकि अगर आपके हाथ में चांदी हो और कोई व्यक्ति सोना लाकर आपके हाथ थमाना चाहे तो आपको हाथ की चांदी छोड़कर ही सोने को अपनी मुट्ठी में लेना होगा। क्योंकि अगर कोई हीरा लेकर आ जाए तब तो आपको सोने का भी परित्याग करना पड़ेगा। इस संदर्भ में आपने एक बड़ी प्रसिद्ध गाथा सुनी होगी। एक दरिद्र व्यक्ति जीवन से निराश होकर आत्महत्या के उद्देश्य से यमुना में डूबने चला। वृंदावन के महान संत सनातन गोस्वामी जी ने उसे देखा तो रोक लिया और उससे पूछा कि तुम क्यों प्राण दे रहे हो? भगवान ने तुम्हें शरीर दिया है, उसका सदुपयोग करो। उसने कहा, महाराज, मेरे जीवन की कोई सार्थकता नहीं है, इसीलिए मैं प्राण देना चाहता हूँ। सनातन गोस्वामी ने कहा कि मैं तुम्हें पारस पत्थर दे रहा हूँ, तुम जितना सोना चाहो इस लोहे से छुआ कर प्राप्त कर सकते हो। उसने सुना तो आश्चर्य से सनातन गोस्वामी की ओर देखने लगा कि इनके पास ठीक से वस्त्र भी नहीं है, कौपीन धारण किए हुए हैं और बात कर रहे हैं पारस की।
गोस्वामी जी ने शंकर जी के प्रसंग में व्यंग करते हुए लिखा कि किसी ने जब आराधना की तो शंकर जी प्रकट हो गए, पर भक्त बोल नहीं रहा है, वरन बड़े ध्यान से शंकर जी की ओर देख रहा है। जब शंकर जी ने कहा, तुम मांगते क्यों नहीं? तो उस व्यक्ति ने कहा कि आपको देखकर मैं सोच रहा हूँ कि आपसे मांगना चाहिए कि आपको देना चाहिए, क्योंकि जिनके शरीर पर वस्त्र भी न हो, चिता की राख लपेटे हों तथा सर्पों से लिपटे हों, भला उनसे मांगने की बात कौन सोच पाएगा। प्रचलित धारणा तो यही है कि जिसके पास जो वस्तु होती है वह व्यक्ति वही तो दे सकता है। उसने सोचा, कहीं आप भी एक आध सांप या बिच्छू ही उठा कर दे दें, तब तो मेरे प्राण और भी संकट में पड़ जाएंगे। भक्त ने कहा, महाराज, आप अच्छे कपड़े और रत्नाभूषण पहनकर क्यों नहीं आए? भगवान शंकर ने कहा, भाई, उन वस्तुओं को मेरे पास देखकर उन्हें मांगने की बात तुम्हारे मन में आती, इससे बढ़कर के दुर्भाग्य भला क्या होता, क्योंकि उन वस्तुओं को तो तुम संसार में भी पा सकते थे। इसीलिए मैं यह नहीं चाहता कि तुम मुझे देखकर भौतिक वस्तुओं को पाने की इच्छा उत्पन्न हो, अपितु मुझे देखकर यह ध्यान आना चाहिए कि सर्प तो काल का प्रतीक है। जिसने काल को आभूषण बना लिया उसके पास न जाने कौन सा अमृत होगा, वही अमृत इनसे मांग लें, तब मेरे दर्शन का ठीक ठीक फल उसे मिल जाएगा। इसीलिए भगवान शंकर ने सावधान करते हुए कहा कि नागो फिरई कहे मांगनो मांगनो देखी, न खागो कछु जनी मांगिए थोरो। अगर थोड़ा मांगना हो तो किसी और से मांगना, मुझसे सो अधिक ही अधिक मांगना। मानो भगवान शंकर का अभिप्राय है कि मुझसे तो तब मांगो जब भक्ति का दिव्य अमृत तथा ईश्वर को पाना हो। इस रूप में मेरे आने का यह अर्थ है। इसी तरह उस व्यक्ति ने सनातन गोस्वामी जी की ओर देखकर विचार किया कि ये तो स्वयं नग्न हैं और कह रहे हैं कि पारस पत्थर दे देंगे। सनातन गोस्वामी जी उसके आश्चर्य का कारण भांप गए। उन्होंने कहा कि तुम परीक्षा करके देख लो। तब उन्होंने वहीं पर पड़े हुए एक कूड़े के ढेर की ओर संकेत करते हुए कहा कि उसमें पड़ा हुआ है पारस पत्थर। अब तो उस व्यक्ति ने और भी सिर पीट लिया कि पारस पत्थर और वह भी कूड़े के ढेर में। गोस्वामी जी ने कहा कि तुम पत्थर उठाकर ले आओ और स्वयं परीक्षा करके देख लो कि मेरी बात ठीक है कि नहीं। वह व्यक्ति गया और उठाकर ले आया। परीक्षा की तो लोहा सोने में बदल गया। वह बड़ा प्रसन्न हुआ और पारस पत्थर लेकर लौटने लगा। पर लौटते समय उसके मन में विवेक का उदय हुआ। उसने सोचा कि जिस पारस, पारस को पाकर मैं नाचने लगा, जिस पारस पाने के लिए बड़े से बड़े व्यक्ति उग्र रहते हैं, उस पारस पत्थर को कूड़े के ढेर में फेंकने वाले उस साधु के पास ऐसी कोई वस्तु अवश्य होगी कि जिसे पाने के बाद पारस भी कूड़ा लगता है।
यह सोचकर वह व्यक्ति जब सनातन गोस्वामी जी के पास आकर यह सब पूछने लगा तो उन्होंने कहा कि पहले तुम इस पारस को यमुना में फेंक दो और उसके बाद मुझसे यह चर्चा करो। यही संकेत मनु जी के प्रसंग में है। सुख की खोज करते करते हमें महापुरुषों के संग या उनके जीवन की गाथा पढ़कर यह ज्ञान होता है कि उन महापुरुषों ने जीवन में बड़ी से बड़ी वस्तु का भी त्याग ईश्वर के लिए कर दिया तो हमें भी इतनी बड़ी वस्तु को पाने के लिए छोटी वस्तु का त्याग करना होगा। बस साधना सूत्र यहीं से प्रारंभ होता है। मनु अकेले नहीं, अपितु शतरूपा जी को साथ लेकर गए। गोस्वामी जी ने कहा, यहाँ पर एक बड़े महत्व का सूत्र दिया। जब समस्त राजवैभव का परित्याग कर तपस्या के लिए जा रहे थे तो फिर महारानी को भी महल में छोड़कर जा सकते थे, पर वे उन्हें साथ लेकर गए। इसमें पहला सूत्र तो यह है कि सुखों वैभवों को प्राप्त करने के बाद भी क्या हमें अभाव की अनुभूति हो रही है तथा एक महान सुख पाने की इच्छा हो रही है। उस महान सुख की प्राप्ति के लिए क्या इस सुख को छोड़ने को प्रस्तुत हैं? साधना का दूसरा सूत्र है कि अकेले नहीं, गोस्वामी जी इसकी जो व्याख्या करते हैं वह साधना की दृष्टि से महत्व की है। वे लिखते हैं, पंथ जात सो हहि मति धीरा, ज्ञान भगति जनु धरे शरीरा। मनु मानो ज्ञान है और शतरूपा जी भक्ति, यही निर्गुण को सगुण बनाने की साधना पद्धति है। इसका अभिप्राय है कि यदि केवल ज्ञान होगा तो वह ईश्वर को निर्गुण निराकार के रूप में जानने में समर्थ होगा तथा केवल भक्ति उसके सगुण साकार के रूप में देखने में समर्थ होगी। किंतु दोनों साथ गए का अर्थ है कि मनु जो ज्ञान रूप है ने जान लिया कि ईश्वर निर्गुण निराकार है, पर उसे सगुण साकार रूप में प्रकट करना है, इसीलिए भक्ति रूपा शतरूपा को लेकर गए। इस कार्य के पीछे उनकी जो योजना है वह इसमें स्पष्ट दिखाई देती है। यह यात्रा अगर ज्ञान की यात्रा होती तो महाराज मनु अकेले जाते और ज्ञान का जो फल है मुक्ति, वह उनको प्राप्त होती। पर आगे चलकर जो वे मांगते हैं उससे उनकी योजना दूसरी ही लगती है। वस्तुतः वे तो भगवान को पुत्र बनाने जा रहे थे और पुत्र का जन्म तो माता पिता दोनों के माध्यम से होता है। इसका अर्थ है कि निर्गुण को सगुण बनाने की प्रक्रिया में भक्ति और ज्ञान का सामंजस्य आवश्यक है। इस प्रकार दोनों वन की दिशा में साथ साथ प्रस्थान करते हैं और गए कहाँ, इसका भी अत्यंत सांकेतिक वर्णन करते हुए तुलसीदास जी ने लिखा कि पहुँच जाय धेन मति तीरा, हर्षि नहाने निर्मल नीरा। सबसे पहले गोमती नदी के किनारे पहुँचे।
गंगा, सरयू आदि अनेक नदियों के होते हुए भी गोमती नदी की ओर इन्होंने यात्रा की और उसमें स्नान किया। तो क्या हम यह मान लें कि गोमती नदी गंगा की अपेक्षा श्रेष्ठ है? क्या यमुना की अपेक्षा श्रेष्ठ है? वस्तुतः यहाँ पर गोस्वामी जी इन गोमती के माध्यम से एक विशेष महत्व की बात कहते हैं। आप जानते ही हैं कि गो का अर्थ है गाय और मति का अर्थ है मति या बुद्धि। मानो अपनी बुद्धि को गाय बनाइए। वह गाय कौन सी है? इसका संकेत गोस्वामी जी उत्तरकांड में करते हैं। सात्विक श्रद्धा धेनु सहाई, जो हरि कृपा हृदय बस आई। सात्विक श्रद्धा ही गाय है। इसका अर्थ है कि साधना का श्री गणेश श्रद्धा से ही होगा। इसीलिए उन्होंने श्रद्धा की गोमती में स्नान करके निर्मलता प्राप्त की और तब आए मिलन सिद्ध मुनि ज्ञानी, धर्म धुरंधर नृप ऋषि जानी। जहाँ तहाँ तीर्थ रहे सुहाए, मुनि नह सकल सादर करवाए। मुनियों ने जब सुना कि महाराज मनु राज्य का परित्याग करके ईश्वर की प्राप्ति हेतु वन में आए हैं तो वे स्वयं आकर मनु महाराज से मिले। अभी तक तो मनु महाराज वन में जाते थे मुनियों के दर्शनार्थ, पर आज बिना निमंत्रण के मुनिगण ही मिलने आ गए। आश्चर्य हुआ कि जो बुलाने पर भी बड़ी कठिनाई से आते थे, वे स्वयं ही आ गए। मनु से उन्होंने स्वयं ही इसका निराकरण करते हुए कहा कि आज आपका स्थान हमारी अपेक्षा श्रेष्ठ हो गया, क्योंकि आप सब कुछ छोड़कर भगवान के दर्शन के लिए आए हुए हैं। इसीलिए आप दर्शन के उपयुक्त पात्र हैं। गीतावली रामायण में वर्णन आता है कि जब विभीषण जी को रावण ने सभा से लात मार कर निकाल दिया तो विभीषण जी के मन में बड़ी दुविधा हुई। कि रावण ने मेरा इतना अपमान किया है तो मुझे लंका में रहना चाहिए या नहीं? फिर विचार किया कि यदि एक भाई ने अनादर किया है तो दूसरे भाई से पूछूँ कि मुझे क्या करना चाहिए? और तब विभीषण जी अपने सबसे बड़े भाई कुबेर के पास गए। जिस समय वे कुबेर के पास पहुँचे, ठीक उसी समय वहाँ पर शंकर जी भी आ गए। विभीषण जी को बड़ा आश्चर्य हुआ कि कुबेर तो शंकर जी के पास जाया करते थे, आज शंकर जी कुबेर के पास क्यों चले आए? क्योंकि कुबेर के पास तो वह जाए जिसे कुछ पाना हो। शंकर जी तो दाताओं के दाता हैं, वे भला कुबेर के पास क्यों आए? भगवान शंकर से कुबेर ने आश्चर्य से पूछा, महाराज, आपने आज कैसे दर्शन दिया? शंकर जी ने कहा, भाई, मुझे भी एक खजाने का लोभ हो गया है। महाराज, आपको कौन से खजाने का लोभ है? तो शंकर जी ने कहा कि वह खजाना अब तुम्हारे पास नहीं है। भगवान शंकर का संकेत विभीषण जी की ओर था, जिनके बारे में भगवान राम ने आगे जो बात कही वह ठीक इसी प्रकार की है।
भगवान राम ने कहा कि विभीषण, जानते हो संसार के लोग समझते होंगे कि मुझे कोई लोभ नहीं है, पर मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ कि समदर्शी इच्छा कछु नाही, हर्ष शोक भय नहीं मन माही। अस सज्जन मम उर बस कैसे, लोभी हृदय बसई धनु जैसे। जैसे लोभी को धन से किसी प्रकार संतोष नहीं होता, उसी प्रकार तुम जैसे संतों को जब मैं देखता हूँ तो यही चाहता हूँ कि ऐसे सज्जन निरंतर मेरे पास आते रहें और उन्हें मैं हृदय में रखता जाऊँ। भगवान शंकर ने कहा कि विभीषण, जैसे संतों का लोभ भगवान श्री राम को है और वे उनकी प्रतीक्षा कर रहे हैं, इसीलिए मैं स्वयं उनसे मिलने चला आया कि जो रावण का परित्याग करके ईश्वर की ओर चलने की चेष्टा कर रहा है, उसका दर्शन करके हम उसे और अधिक प्रेरणा दें। भगवान शंकर ने जब स्पष्ट कह दिया कि भगवान राम की शरणागति ग्रहण करना ही कल्याणकारी है, तो विभीषण जी ने पूछा कि महाराज, कोई ऐसा मुहूर्त बता दीजिए कि जिसमें मेरा जाना ठीक रहे, पता नहीं मेरे ऊपर विश्वास किया जाएगा या नहीं। भगवान शंकर ने मुस्कुरा कर कहा, विभीषण, राम के शरण जाबे सुदिन न हेरिए। शरणागति के लिए मुहूर्त मत देखो, बल्कि जिस समय ईश्वर की दिशा में जाने का संकल्प उदित हो जाए, उससे अच्छा कोई मुहूर्त नहीं है। शंकर जी तत्काल विभीषण को हृदय से लगाकर इस दिशा में प्रेरित कर देते हैं। इसी प्रकार जब महाराज मनु आए तो मुनि और ऋषियों ने भी आकर उन्हें हृदय से लगाया और साधना के क्रम में उन्होंने मनु जी को तीर्थों में स्नान करने की आज्ञा दी। जहाँ जहाँ तीर्थ रहे सुहाए, मुनि नन सकल सादर करवाए। कृस शरीर मुनि पट परिधाना, सत समाज नित सुन ही पुराना। अब महात्माओं के आश्रम में कथा हो रही है और मनु सुन रहे हैं। यद्यपि जब वे राजा थे तब भी कथा सुनते थे और आज भी कथा सुन रहे हैं, पर कथा सुनने में भी अंतर होता है ना। अभी अभी रामनिवास जी ने बड़ी मीठी बात कही कि नदी से कोई झाग लेकर लौटा, कोई कीचड़ लेकर लौटा, कोई जल लेकर और कोई अमृत लेकर। इसी प्रकार पुराणों में तो अनगिनत प्रकार की कथाएं हैं और उनमें जो व्यक्ति जिस मनोवृत्ति का होता है वही लेकर लौटता है। मंथरा भी कथा सुनने की बड़ी प्रेमी थी। गुरु वशिष्ठ की कथा में मंथरा नित्य नियम से आती थी, पर वह कथा में क्या ग्रहण करती थी? जब उसने कैकई को फोड़ने का प्रयास किया तो लगी पुराणों की कथा सुनाने। आश्चर्य से कैकई ने देखा कि तुम इतनी बुद्धिमती हो, तुम्हारी कितनी अच्छी स्मृति है और मैं नहीं जानती थी कि तुम इतनी श्रेष्ठ कथावाचिका भी हो। पर गोस्वामी जी ने व्यंग किया कि मंथरा कथा में कौन सी बातें ध्यान से सुनती थी। उसी संदर्भ में मानस की यह पंक्ति आपने अवश्य पढ़ी होगी, कहे सी कथा सत सबति कई, जेहि विधि बाढ़ विरोध। पुराणों में वर्णित जितनी सौतों के झगड़े की कथाएँ थी वे सब उसे याद थी और सारी कथाएँ सुनाकर उसने कहा कि कौशल्या भी तुम्हारे साथ वही करेगी। मानो मंथरा कथा में से कीचड़ निकाल लिया। महाराज मनु तो कीचड़ लेने वाले नहीं हैं, पर राजा के रूप में सुनना और बात है। और तब तो उन्होंने राजधर्म के तत्वों को समझने की चेष्टा की। उसके पश्चात इस साधना के क्रम में उन्होंने मंत्र ग्रहण किया। द्वादश अक्षर मंत्र पुनि जपहि सहित अनुराग, वासुदेव पद पंकरुह दंपति मन अतिलाग। गोमती में स्नान, तीर्थ यात्रा, कथा श्रवण और अंत में उन्होंने मंत्र का जप प्रारंभ किया। इसका सांकेतिक अर्थ मैं इतना ही कह दूँ कि जब हम ब्रह्म को पाना चाहेंगे तो निर्गुण निराकार में पहले रूप न होकर नाम ही होगा। संसार में तो पहले व्यक्ति का रूप होता है और फिर उसका नाम रखा जाता है, पर जब निर्गुण निराकार को साकार बनाना चाहेंगे तो उसे साकार बनाने का मंत्र है ईश्वर के किसी नाम की स्वीकृति। उसे पहले नाम देकर फिर जब हम साधना के द्वारा रूप की सृष्टि करेंगे तो वह सगुण होकर हमारी सारी समस्याओं का समाधान करेगा। साधना के द्वारा कैसे निर्गुण को सगुण बनाया जा सकता है, इसकी चर्चा हम कल से करेंगे। नारायण नारायण।